NAMASKAR, कैसे हैं आप सभी। मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ ब्रेड और कच्चे केले से बनी हुई एक नई रेसिपी, जो कि बहुत ही मज़ेदार और वो कम तेल में बनने वाला रेसिपी है। तो आप मेरी वीडियो को देखिएगा ज़रूर, बट उससे पहले मैं खुशबू कनौजिया और मैं अपने चैनल Ghar Kazaika With Khushbu में आपका स्वागत करती हूँ। और आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए बनाते हैं आज की रेसिपी। सबसे पहले मैं यहाँ पर कच्चा केला ली हूँ और कच्चे केले को कुक कर लूँगी। कुकर में मैं इसे बॉईल कर लूँगी। तो मैंने इसे पहले से ही बॉईल कर लिया है और मैंने इसका चोखा बना लिया है। और फिर यहाँ पर ब्रेड लिए हैं और ब्रेड को राउंड राउंड शेप में कट कर लेंगे। तो चलिए ब्रेड को भी राउंड राउंड शेप में कट कर लेते हैं। और मैं यहाँ पर कटर का यूज़ ना करूँगी, मैं यहाँ पर आपको जुगाड़ कर कर बताऊँगी। तो आप यहाँ पर एक गिलास लीजिएगा और गिलास के साथ इसे कट कर लीजिएगा राउंड शेप में। इसी तरह से आप इसे भी राउंड राउंड शेप में कट कर लीजिएगा और बाकी को भी हम कर लेते हैं और बचे हुए को हम साइड में रख देंगे। मैंने यहाँ पर सभी को राउंड राउंड शेप में कट कर लिया है और बचे हुए को मैं साइड में रख दूँगी। इसकी मैं कोई रेसिपी बनाऊँगी जो आपके साथ शेयर करूँगी। और मैं यहाँ पर गिलास का यूज़ की हूँ। तो चलिए अब मैं आगे का प्रोसेस बताती हूँ। तो मैं यहाँ पर एक पैन लेंगे और पैन को गर्म करेंगे। जब पैन गर्म हो जाए तब हम इसमें ऑयल ऐड करेंगे और ऑयल जब गर्म हो जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे अदरक, अदरक और हरी मिर्च और इसे सौते होने देंगे। मैंने यहाँ पर सारे इंग्रेडिएंट्स का नाम वीडियो के लास्ट में नोट कर दिया है, आप वहाँ से चेक कर लीजिएगा। सो आप मेरे वीडियो को इन तक ज़रूर देखिएगा। जब ये फ्राई हो जाए तब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। मसाले में हल्दी, लाल मिर्च, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर ऐड करेंगे और एक दो मिनट के लिए सौते करेंगे। और सारे इंग्रेडिएंट्स को आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। फिर हम इसमें ऐड करेंगे टेस्ट के लिए सॉल्ट और फिर हम इसमें ऐड करेंगे बॉईल किया हुआ Raw banana और फिर इसे हम एक दो मिनट के लिए कुक करेंगे।
एक दो मिनट कुक करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे काली मिर्च और इसे भी एक दो मिनट के लिए सौते करेंगे। आपको लगता होगा कि मैं इंग्रेडिएंट्स को थोड़ा थोड़ा देर के बाद यूज़ करती हूँ, तो इंग्रेडिएंट्स को आप इसी तरह से ही यूज़ करिएगा। सब इंग्रेडिएंट्स एक साथ ऐड करने पर सब मिक्स एंड माइंड हो जाता है, जो कि अच्छे नहीं बनते, क्योंकि सबका पकने का तरी ढंग और टाइम अलग-अलग होता है। सो आप इसी तरह से इसे यूज करिएगा। फिर हम इसे एक दो मिनट के लिए और कुक करेंगे। एक दो मिनट कुक होने के बाद हम इसमें टेस्ट लाने के लिए इसमें ऐड करेंगे चाट मसाला और कलौंजी। चाट मसाला से ये थोड़ा सा चटपटा लगेगा। और फिर इसे एक दो मिनट के लिए कुक करेंगे और इसे एक बाउल में हम निकाल लेंगे। लीजिए, अब ये तैयार हो गया है। अब मैं इसे एक बाउल में निकाल देती हूँ और ठंडा होने के लिए रख दूँगी। फिर हम यहाँ पर एक बैटर तैयार करेंगे, तो उसके लिए हम बेसन लेंगे और बेसन में ऐड करेंगे नॉर्मल मसाले। मैंने यहाँ पर चार चम्मच बेसन लिया है और बेसन में सारे मसाले नॉर्मल होंगे। हल्दी, मिर्चा, जो कि मैंने इंड में वीडियो के लिख दिया है, तो आप वहाँ से चेक कर लीजिएगा। और फिर इसे पानी ऐड कर कर इसे एक पतला सा घोल तैयार करेंगे। पानी हम इसमें थोड़ा थोड़ा देर के बाद ही ऐड करते रहेंगे ताकि हमारा घोल परफेक्ट बने। तो लीजिए, घोल भी तैयार है। ये इस तरह का पतला घोल होना चाहिए। अब यहाँ पर घोल भी तैयार है, ब्रेड भी तैयार है। मैं आपको आगे का प्रोसेस करती हूँ। तो ब्रेड पर मैं बैटर ऐड करूँगी और इसे एक ब्रेड के साथ इसे बंद कर दूँगी।
इसी तरह से हम सारे ब्रेड को कर लेते हैं। लीजिए, मैंने सभी ब्रेड को कर लिया है। अब मैं आपको आगे का प्रोसेस बताती हूँ। तो मैं यहाँ पर उसी पैन में ऑयल ऐड करूँगी और ऑयल को गर्म होने दूँगी। ऑयल जब गर्म हो जाए तब हम ब्रेड को बैटर में डिप करेंगे और इसे सोलो फ्राई करेंगे। लो को हमेशा धीमी रखेंगे, धीमी आंच पे ही इसे कुक करेंगे। जब ये एक साइड से कुक हो जाए तब हम इसे पलट कर दूसरा साइड भी कुक करेंगे। इसे हम चारों तरफ से ही कुक करेंगे। इसे कुक करने में आपको पाँच मिनट ज़रूर लगेगा, क्योंकि मैंने आपके लिए पाँच मिनट का ही नाश्ता तैयार किया है। जब तक ये कुक होता है तब तक हम दूसरा ब्रेड भी कुक कर लेते हैं। This is done. देखिए कितना खूबसूरत है, क्योंकि Ghar Ka Zaika With Khushbu में जो दिखता है वही पकता है। अब हम इसे एक प्लेट पर निकाल लेंगे। और इसके साथ खाने के लिए हम फ्राई मिर्च भी तैयार करेंगे। तो फ्राई मिर्च तैयार करने के लिए हम उसी पैन में ऐड करेंगे मिर्चा और उसमें थोड़ा सा ऑयल ऐड करेंगे और इसे सौते करेंगे। मिर्च भी सौते हो गया है। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे और इसे एक दो मिनट के लिए कुक करेंगे और फिर गैस को हम ऑफ कर देंगे। अब हम इसे सर्व करते हैं। तो सर्व करने के लिए एक प्लेट लेंगे और प्लेट में ऐड करेंगे बनाना Bread pakora और साथ में हम लाल चटनी और फ्राई किए हुए हरी मिर्च ऐड करेंगे। लीजिए, अब ये तैयार है।
तो आप इसे एक बार अपने घर पर ज़रूर बनाइएगा। तो बनाने के लिए आप इंग्रेडिएंट्स को तो चाहिए ही चाहिए, तो इंग्रेडिएंट्स नोट कर लीजिए जो कि ये हैं। तो चलिए, मैंने इसे बहुत प्यार से बनाया है तो इसे प्यार से टेस्ट भी कर लेते हैं। तो चलिए इसे हम टेस्ट कर लेते हैं। सच में ये बहुत टेस्टी है। I hope आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर इस रेसिपी की वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे एक लाइक और अपने फ्रेंड फैमिली में शेयर ज़रूर करें और हमें कमेंट कर कर बताएं कि हम आपके लिए क्या बनाएं। और सबसे ख़ास, सबसे इम्पोर्टेंट बात, अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि सब्सक्राइब करने पे पैसा नहीं लगता। प्लीज़ सपोर्ट मी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर करें ताकि मैं इसी तरह की कम बजट में बनने वाली वीडियो आपके लिए हमेशा लाती रहूं। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए, क्योंकि अपना भारत स्वच्छ Bharat. Thank you, thank you for watching, take care and NAMASKAR.